दोस्तों नमस्कार बात करेंगे आज ऐसी तीन कोईन के बारे में जो बाइनेंस पे लिस्टिंग को लेके लगातार ऐसी बड़ी अपडेट्स आ रही है देखो ये जो कोईन है इन फूचर का भी एक बड़ा प्लान है इन तीनों का बेसिक से आप समझो काफी अच्छी नॉलेज मिलने वाली वीडियो में और आपका जो बजट है उस अच्छ में आप इन्वेस्ट्मेंट करना चाहते हो तो देखो लिस्टिंग के पहले अगर आपको कोईन मिलती है तो येकिनन अच्छा प्रोफिट होगा और दूसरी चीज अगर लिस्टिंग हो जाती है देखो तीनों में कौन पहली होती है कौन बाद में और कब तक होती है सारी चीज़े आपको पता लग जाएगी लेकिन अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब मी कहा है तो बिल्कुल सब्सक्राइब करो क्रिप्टो बहुस बैस्ट टूडियो चलिए गाइस सबसे पहले हम बात करते कैसी कोईट फ्लो की नाम सबने सुनके रखाया जो बाइनेंस का क्राइटीरिया है गाइस उसको आपको जान लेना है क्यूंकि ऐसी बहुत सी मार्केट में कोईन है जो भी अपनी कोईन को बाइनेंस पर लिस्ट कराने के लिए लाइ ही हो रही है वो चीज़े देखते हैं और कहीं ना कहीं जो होल्डर्स होती है कम्यूनिटी जो उनकी होती वह एक्टीव देखती है तो आज की डेट में फ्लो की नुका भी नाम आता है गाइस दूसरी जो कोईन है उसका अगर बात करें तो भी यह बैबी डोजी काइन वो थर्ड नंबर की जो एक लाजिस्ट कोईन हो जाती बिटगर्ट कोईन तीनों में अभी की डेट में एक बहुत बड़ी रैली देखने को मिलती है अपडेट के मामले में हाला कि मार्केट की जो सिच्वेशन उसके साब ते कोईन परफॉर्म कर रही है उस बीच में फ्लो की 200% का भी है रिटन दे चुकी है ऐसे में चलो सबसे पहले भी है फ्लो की इनों की बात करते कि क्या इसका शेनियोर रहता है बाइनस पे लिस्टिंग के लिए फ्लो की इनों की बात करूँ में आप अभी आप देखो कि इनका मार्केट की 219 मिलियन डॉलर के आसपास जा वहीं पे इसकी जो ट्रेडिंग वाल्यूम है 36 मिलियन यह बहुत बड़ी वाल्यूम है ट्रेडिंग वाल्यूम और यह इसलिए हुई है कि देड़ से 200% का अगर कोई कोई प्रॉफिट देता है तो उसमें बाइन सेलिंग कितने जाद होती हूँ आप सामझ सकते तो यह ची के लिए 36 मिलियन के असपास है मार्केट केप भी काफी अच्छा हो रहा है कुछ दिन पहले इसका जो मार्केट केप था बेबी डौजी को ज़ल्दी गुलाएगा लेकिन इससे लिस्ट करने में अभी बहुत ज्यादा टाइम है क्यूंकि बहुत सी कोईन का एक ट्रेंड हो अगर वो कम्मुनिटी देखती है गाई CZ Binance का एक बहुत बड़ा प्रेटफॉर्म है टाइम लेता है बहुत सारी चीज़े होती है उसके बाद में लिस्टिंग होती है तो अभी दो तीन मैने में बिल्कुल फ्लोकी ने को लिस्ट करने के कोई चांसे ने लेकिन 24 दोजार चूबिस तक या दोजार चूबिस के पहले पहले या दोजार तेस के एंडिंग तक हमको तीनों का शुनियरियो लिस्टिंग होती है बिल्कुल जल्दी नजर आएगा लेकिन कौन कबसे जल्दी हो जाए वो चीज़े आपको समझना है और किसमें एक बड़ा अमौंट अब बन चुकी है लेकिन बेवी डॉजी के में बात करूँ तो बेवी डॉजी एक मात्र अपनी कोडिलियन जो स्टूटल सप्ला है उसमें पीछे रहता है गाईज क्योंकि बर्न का जो मेकेनिसम में थोड़ा स्लू है लेकिन अभी बेवी डॉजी श्वेप लाइव हो यही चल रहा है उसके बीच में उसकी ट्रेडिंग वॉल्यूम देख लो तो 5.3 मिलियन के आसपास तो ट्रेडिंग वॉल्यूम काफी कम है इसलिए भी यह इसमें प्रॉफिट ज्यादा देखने को नहीं मिल रहा है लोगों की बाइंग और सेलिंग वो थोड़ी कम हो रही और यह जो बेबी डॉजी का जो नाम भी है बाइनस की लिस्टिंग को लेकि आज से देड़ साल करीब करीब जो लिस्टिंग की बात करें लेकिन अभी तक लिस्टिंग का कोई भी बड़ा ऐसा अपडेट आया नहीं है देखते गाईस क्यूंकि बेबी डॉजी के पीछे बड़ी पोहच का नाम होता है कभी ना कभी डॉज कोईन पे अपडेट आती तो कभी ना कभी बेबी डॉज कोईन पे आती लिस्टिंग का अभी कोई शिनोरिय बिल्कुल नजर नहीं आता इससे बहुत जाधा टाइम लगी है कि जब तक एक बर्निंग का मेकेनिजम लाए अपनी कम्यूटे के लिए कितना कोईन बर्न कर रहे है वो चीज़ बाइनेंस भी देखता है वो चीज़ समझता है कि वॉल्यम इसमें आगे टाइम में ज्यादा होगी तभी हम लिस्ट करेंगे दूसरी जो काइन बेबी डॉजी वो आपने समद लिए कि भिया इसका जो ब मार्केट येप हो जाता है वहीं पर 2.3 मिलियन डॉलर की भी है हाँ पर कहीं नहीं ट्रेडिंग वॉल्यम दिखती है बाइंग सेलिंग बहुत कम मात्रा में जिस तरीके से हम इसकी पार्डनर्शीप इसका जो एनॉसमेंट होता है जो नए-ने कॉलिबरेशन करता है वो ची की जो वॉल्यम है लोगों की बाइंग सेलिंग है वो जाधा नहीं हो रही है इसका भी इंतिजार हो गाईज कहीं ना कहीं आप देखोगे एक नया आज फिरिट में भी तूरंत कुछ टाइम पहले ही बिटगर्ट ने अपने ऑफिशल ट्वीटर पे पोस्ट किया जो कि मंत कि मंतली मंतली बर्ंट का मेकनि см कह सकतों हैं श् crazies करेगा बहुत अएसरे इसने पर्चेक्ट ला चुका है बिल्कुल हमने देह्यार और लोगों के साथ रिंका जो मिलना लिस्टिंग है उसे थोड़ा टाइम लएगा क्योंकि वॉलिम बहुत कम है 2.3 मिलियन डॉलर की वॉलिम है तेज करना पड़ेगा गाईस लोगों की जब तक तक तेज बाई नहीं होगी तो कहीं ना कहीं बिड़ट का नाम थोड़ा दूर नहीं होगा कि वह सारी टामनी कंडिशन फॉलो कर रहा है जो लिस्ट होने के लिए रहती है तो गयाईस यह सारी चीज इन्वेश्मेंट आप बिल्कुल करो तीनो कोईन में एक बड़ा investment बिल्कुल कैसे कर सकतो तीनो में से एक भी विज़ा का लिस्ट होती तो एक profit देगा और जो भी कोईन पर भी लिस्ट नहीं होता तो एक आपकी रेंच बनी रहेगी आप 1000 रुपए कोईन खरिते हो भी हो तो या तो 1100 रुपए तक होगा लेकिन वहाँ पर 10X अगर हो गया तो 1000 का लाग रुपए बनाने में कोई दिक्कत नहीं जाएगी क्योंकि बाइनस में ओल्डर्स बहुत है बहुत बड़ी रेली निकलते है बलकुल यह कहना बलकुल सत्ते है क्योंकि हमने पहले भी देख चुका है यह एक छोटी इंफॉर्मेसिंट देखे इस वीडियो पन जाता है तो बलकुल है लाइक करो चैनल को भी दस सब्सक्राइ बलकुल देखे बलकुल